अभी हाल ही में इंडिनेशिया के बाली में आयोजे G20 समिट में पीए मोदी से मिलने के लिए उतावले तो दिखाई दिये थे चीनी राश्ट्रपतिशी जिन्पेंग पीए मोदी से सीधा हाथ मिलाने पहुच गए थे पीए मोदी ने भी दिल खोल कर स्वागत किया था अपनी कुर्सी से उचकर बेहद ही गर्म जोशी से जिन्पिंग से हाथ मिलाया था लेकिन ऐसा नहीं था कि पीए मोदी चीन के कारनामों को उस वक्त भूल गए थे बिल्कुल नहीं पीए मोदी चीन को और चीनी राश्टुपती को बहुत अच्छी तरह परख चुके हैं वो भी जानते हैं कि ये दोगला चीन है जिस पर कताई विश्वास नहीं किया जा सकता जिसे कभी दोस्त नहीं समझा जा सकता और देखिए भारत और भारत के प्रधान मंतुरी नरेंदर मोदी की उमीद के मुताबिक शुरू हो चुकी है चीन की नापाक हरकते हैं चीन लगातार अपने वेस्टन थेयर्टर कमान को मजबूत कर रहा है पीपल्स लिबरेशन आर्मी के वेस्टन थेयर्टर कमान के पास ही भारत से लगी सीमा की सुरक्षा की जिम्मेदारी है चीन में बीसवी पार्टी कॉंगरस से एक महिने पहले चीन ने तीन सैयुक्त सशस्त्र ब्रिगेड को पूर्व और दक्षिन से लसी पर पस्चिन थेयर्टर कमान पर बुलाया था और अब भारत के रिए एक बड़ी चिंता साबित हो सकती है क्यों? क्योंकि बढ़ती सर्दी के साथ चीन अपनी गतिविध्या बढ़ा रहा है और अब चीन की गतिविध्य पर ही निरफर होगा इक सायूक्त सशस्त्र ब्रिगेड को चीन भूतान सीमा के पास सिलिगुडी कोरिड़ोर के पास रिजर्व के रूप में तैनात किया हुआ है वही दो और P.L.A. ब्रिगेड अरुनाचल प्रदेश में तैनात है इन तीनों ब्रिगेड को P.L.A. के पूर्वी और दक्षिनी थेटर कमान से वेस्टन थेटर कमान में शामिल किया गया था विदेश मंत्री डॉक्टर S. जैशंकर इस बात को एक बार नहीं बल्कि कई बार कह चुके हैं कि L.A.C. पर शांती और स्थिर्ता द्विपक्षिय संबंधों को बहाल करने के एक मात्र कुंजी है लेगिन फिलहाल चीन की तरफ से देख कर ऐसा लगता ही नहीं कि चीन बाचीत करके मामला सुलचाने के जरासी भी मूड में है वो तो ऐसा लगता है मानो मौका मिलते ही भारत पर चड़ाई करने को आतुर है अभी हाल ही में 12 नवंबर को भारती सेना प्रमोख मनोच पांडे ने सारवजनिक रूप से सपष्ट कर दिया था कि चीन एलेसी पर बुनियादी धाचे कर रिर्मान कर रहा है लदाख में कबजे वाले अकसाइट शिन में पीले सेनिकों की संख्या में कमी नहीं आई है दोनों पक्षों की तरफ से वरिष्ट सेनिकारियों के बीच में अब सत्रवे दौर की बाचीत होनी है जिसकी तारिक भी अभी तक तैर नहीं हो पाई है मतलब सोचिये चीन के साथ 16 दौर की बाचीत असफल रही है उसके बाद भी अब सत्रवे दोर की बाचीत के लिए उमीद लगाए बैठे हैं पस इसे लिए क्योंकि भारत शांती चाहता है भारत चैन से सुखमे होकर रहना चाहता है लेकिन अगर चीन ऐसा नहीं चाहता तो फिर भारत को निपटना भी अच्छी तरह आता है चीन से निपटने की भारत की पूरी तयारी भारत पैंगोंग जील में भी नए लांडिंग क्राफ्ट और गश्टी नौकाएं तेनात की है 135 किलोमीटर लंबी पैंगोंग जील जिसका एक बड़ा हिस्सा तिबत में है दुनिया की सबसे उची खारे पानी की जील है और लेह से 54 किलोमीटर दक्षिन पूर्मिस्थित है रिपोर्ट्स के मताबिक लंडिंग क्राफ्ट में 35 सैनिक या एक जीप और 12 जवान सवार हो सकते है अधिकारियों का कहना है कि निगरानी के लिए खरीदी गई नई स्पीड बोर्ट्स 35 समुदरी मील की गती तक पहुँच सकती है इसके लावा भी चीन से निपटने की भारत की तैयारी पूरी है भारतिय सेना जानती है कि पीलेक के कबजे वाले अक्साइटिन में सैनिक पूरी तरह से तैनाथ है जिसमें रोकेट, आर्मर, आर्टिलेरी और मिसाइल सपोर्ट रेजिमेंट के साथ सेना के दो डिविजिन और बौर्डर गार डिविजिन है भारतीय सेना भी पूर्वी लद्दात में कवच और साहेक तत्वों के साथ बड़ी संख्या में तैनात है एक अधिकारी का कहना है कि खोतान, कारगर, लहसा, नियंग्ची हवाई अड़ों पर लड़ाकों विमानों के अलावा गारगुंसा हवाई अड़े पर भी पीले वाई सेना स्टैंडबाई पर है अब चीन के तैयारी कैसी भी हो, भारत को अगर उसने छेडा तो अंजाम काफी बुरा भुकतना पड़ सकता है भारत अब पुराना वाला भारत नहीं रहा, भारत अब अपने उपर पढ़ रही विपदा को नजर अंदास करने वाला देश नहीं रहा बलकि नरेंद्र मोदी का नया भारत है, पहले हम छेडते नहीं और उसके बाद भी कोई भारत को छेडता है तो हम छोडते भी नहीं ये है नए और मजबूत भारत की पहचान, वैसे आप चीनी गतिविधियों को लेकर क्या कहना चाहते हैं, चीन जिस तरह से पियले पर तयारी कर रहा है, चीन की इन तयारियों पर भारती सेना कैसे लगाम लगाईगी, उस पर आपका क्या कुछ कहना है, कमेंट कर हमें अप